मैंने तो अपना मतदान दे दिया है और बहुत अच्छा लग रहा है हम अपने देश के लिए कुछ नहीं कर सकते हैं लेकिन अपने जन प्रतिनी थी तो जुन सकते हैं ताकि वो हमारे लिए खड़े होकर हमारे समाज के ब्रगती में वो साथ दे हेलो एबरिवान सभी बड़ो को मेरे साधर प्रणाम छोटों को बहुत बहुत आदर के साथ आप सबको स्वागत करती हूं अपने वीडियो में उमीद करती हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे तो आज है 23 में साधार निर्वाचन जेनरल इलेक्शन है आज MP और MLA टाइम निर्धारित किया गया है वोड देने के लिए बाबू केना नहीं जा तो हम सबको वोड देना चाहिए भारत सम्विधान में हमको ये मौलिक अधिकार मिला है कि हम अपना मतदान करें अपना जन प्रतिनिधी चुनने में कोई सर्म नहीं तो आज हम विधान सभा और लोग सभा प्रार्ति चुनने वाले हैं जो भी वह मस्से विजई होंगे वही MPML बनेंगे तो पहले हमारे देश में राज तंत्र चलता था राज तंत्र के हिसाब से सासन होता था यानि राजा महाराजा सासन करते थे और फिर मुगल आए वो कबजा किये वो कुछ साल सासन किये और फिर जब फाइनली हमारा देश आजाद हुआ बहुत सारे वीरों ने वलिदान दिया है यूहीं आजादी नहीं मिला है तो जब वो हमारे देश को आजाद करवाए ना तो फाइनली जब 1947 में हमारा देश आजाद होता है फिर 1915 में जब संभीधान इंटर्डूस क किया जाता है तो तै किया जाता है कि हमारे देश में अभी राज तंत्र नहीं चलेगा हमारे देश में प्रजा तंत्र के हिसाब से सासन होगा प्रजा तंत्र यानि लोग तंत्र लोग अपना प्रतिनिधी खुद चुनेंगे अपना जन प्रतिनिधी खुद चुनेंगे इ और वही हमारे सासन व्यवस्ता में मुख्य भूमी का निभाते हैं। इस हिसाब से हमारे देश में सासन होता है। तो हमारे स्वाधिन भारत के पहले प्रधान मंत्री थे जवाहाल लाल नहरू, उनके बाद गुलजारी लाल नंदा, उनके बाद आये लाल बहादुर सास्त्री, उनके बाद फिर से गुलजारी लाल नंदा और फिर इंदरा गांधी और अभी हाली में हमारे प्रधान मंत्री है स्री नरेंद्रो मोधी उन से पहले मन्मोहन सिंग प्रधान मंत्री थे और उन से पहले अटलबिहारी प्रदान मंत्री थे और हमारे CM है अभी मान्यवर मुख्य मंत्री नइबिन पतनायक तो हमारे देश के जो भी साशन व्यवस्तामें जो भी मुख्य भूमी का निभाते हैं सब ही लोगों के द्वारा चैन किये गए, लोगों के द्वारा निर्वाचित हुए प्रतिनिधी ही सासन करते हैं तो हम सबको वोर्ट देना चाहिए और हमारा तो हग बनता है मौलिक अधिकार है हमको समिधान से मिला है तो हमारा जो अभी MLA election MLA MP दोनों का साथ में हो रहा है हमा इस बारी तो जो MLA सीट है हमारे प्रदेश में हमारे राज्य में 147 मतलब 147 सीट है जिन में से 33 सीट reservation है एस्ट के लिए और 24 सीट reservation है एस्ट के लिए बाकी general लोगों के लिए तो इस हिसाब से हमारा सासन विवस्ता चलता है और जो स्वाधिन भारत है हमारे democratic country का जो main agenda है वो है of the people, by the people, for the people यही agenda के हिसाब से यही policy के हिसाब से हमारे देश में सासन विवस्ता चलता है तो हमारा जो बूत है ना नजदीक ही है तो सुभे भीड रहेगा बहुत बोलके हम अभी जाने वाले हैं अभी जश्ट हमारा खाना पीना हो गया है यानि हमारा लैंच हो गया है तो अभी हम लोग जाएंगे और अपना मतदान देकर आएंगे हम सबका अधिकार बनता है वोर देना मतदान करना तो मतदान करना चाहिए भले ही हम अपने देश के लिए कुछ नहीं कर पा रहे हैं लेकिन हमको हमारा जन प्रतिनीधी चुनने का पूरा पूरा अधिकार है तो बहुत सारी पार्टियां अलेक्शन में खड़े होते हैं वहां से जो भी बहुमत से जीतते हैं वही प्रार्थी जाते हैं MPMLA के लिए और इस बारी कौन जीतेंगे कौन नहीं वो तो हम सब मिलकर फैसला करेंगे और अभी मैं जाओंगी वोर देने के लिए तो आज ना मौसम भी एकदम मस्त है बहुत धूप रहा था लेकिन आज का दिन इतना अच्छा मौसम है इसलिए मैं सुबह सुबह नहीं गई वना मैं भी सुबह सुबह चले जाती वोर देने के लिए तो अभी मैं जाओंगी और आप सभी लोग बने रहिए मेरे इस वीड तो इसी पूद पे हम लोग अपना मतदान देंगे लोक सवा एबं विधान सवा निर्वाचन दोहजार चोपीस बाबुआ तो मैं पहुँच गई हूँ अभी यहां पे इड़ा देखा बटा तो मैं अभी एंटर कर चुकी हूँ अंदर अभी तो बूद खाली खाली है एकदम सायब सभी लोग जा चुके हैं और आप देखिए नजारा हमारे बूद का तो खाली खाली है यह और कोई भी नई दिख रहे हैं खाली खाली है हर जगा देदी फोन नहीं हाँ ठीक अधी देढ़ी तो मैं जा रहे हूँ अभी अंडर के लिए और user algae नहीं है वहां पे अंदर तो मना कर रहे हैं यहां पर जोबी प्रसासन की बूलिस प्रसासनी हां पे तहना थे अवोँ मैं एक तो मैंना पड़ेगां। तो मैं जा रहे हूँ अभी मतदान करने के लिए और आप सभी लोग बन रहे हैं हमारे वीडियो में तो अभी हम लोग घर पहुंच गए हैं अपना मतदान देखकर और तो मेरा मानना ये है दोस्तों राजनीती कभी भी स्वच और निर्मल नहीं होती है कभी भी स्वच और निर्मल नहीं होती है अपने अपने पार्टियों को जिताने के लिए राजनीतिति का स्तमाल करते थे और उनका रणनीती गुप्त होता था वो युद में जब जाते थे ना युद करते थे तभी वो रणनीती अपनाते थे युद कोशल अपनाते थे और विजय करते थे वैसे ही राजनीती में भी कुट नीती होता है जिसको हम डिपलोमेसी कहते हैं जो हमने पढ़ा भी है जब हम पढ़ उसमें हमको पढ़ाया भी जाता था कि राजनीती में भी डिप्लोमेसी होती हैं और उनके हिसाब से उनका कुछ एजेंडा रहता है तो मैं ये बोलना चाहती हूं कि भले ही राजनीती स्वच और निर्मल ना हो राजनीतिक दल अपने अपने दल को जिताने के लिए जो भी एजेंडा अपना है कोई बात नहीं लेकिन हमें हमारा व्यक्तिगत स्वार्थ को छोड़ कर अपने प्रदेश की अपनी देश के हित में प्रदेश का और देश के स्वार्थ के बारे में सोचकर ही मतदान करना चा बोट कर कंडिडेट के साथ रिस्टा जैसा भी हो वो छोड कर भी पार्टी एगर अच्छी है अच्छा काम कर रही है ना तो उनको वोट देना चाहिए इसलिए मैं बोल रही हूं कि व्यक्तिगत स्वार्थ को छोड़कर हमें देश के स्वार्थ के बारे में अपने प्रतिनिधी को चुनने जा रहे हैं विधान सभा और लोक सभा के लिए भले ही हम हमारे देश के लिए कुछ ने कर पा रहे हैं लेकिन हम अपने प्रतिनिधी को चुनकर हमारे जो प्रॉब्लेम्स हैं हमारे सोसाइटी के जो प्रॉब्लेम्स हैं उसको समाधान करने के लिए जरिया ढून रहे हैं जरिया बना रहे हम ताकि वो हमारे अंचल का उन्नती करें हमारे समाज का उन्नती करें युभा पीडियों का उन्नती करें हमारे एजुकेशन सिस्टम का उन्नती करें सबका उन्नती हो पाए बोलकर बहुत जरूरी है मतदान करना तो मैंने तो अपना की वोट डाल दिया है और जो अभी इस बारी बहुत वाइरल हो रहा है न्यूस सब के हम प्रेस कुछ और करते हैं और वोट किसी और को जा रहा है ऐसा बहुत तो हमारे बूत में तो ऐसा कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं हुआ मैंने जिस बटन पे मतलब जिसको वोट दिया उसका ही परचा नजर आया मतलब हम वोट देते हैं और इधर सिंबल सब होता है एक जगह सिंबल सब होता है और दूसरी जगह बटन्स होते हैं और तीसरी जगह पे ट्रांस्परेंट एक दिख रहा है कि आप जिसको वोट दे र भूल चुक नहीं था ठीक ठाक था और बहुत ही अच्छे से हो रहा है मत्यदान वहां पे हमारी यहां तो थंडाई भी दिया जा रहा है पानी वानी गोल्डिंस वगरा दिया जा रहा है धूप में लोग परिशान ना हो बोलकर और ऐसे जो तंबू बंबू घार कर भी लोग किया गया है ताकि कोई जोल जाल ना हो बोलकि क्योंकि राजनीती में तो जोल जाल होता ही है और बाबू से मिलाती हुमें आपको उसने किसको बोड़ दिया बाबू आया रहा है बुट खुली देभी ओ वहां दीदी पूरा खाली अचन जो भोड़ दो जो बाबू ध मुटा दो सब्सक्रीव जोतसिक कितने कम तो सब्सक्रा कि भोड़ देए वहां टप्रार आंट्रेखंटए हचा पहलाग अंशनल नुआ है assistance जोनी के बना ऐलेक्टओ दिजाम त सानलियां एम दिशन 2 कर दुम है कर दो मकूल ज्लब है सिर्डаль कर टक cognition कि अे तो ओप अ कि भर अप अ मजदी माध Kenneth कि अ क्यों हा पू कहा दे कि अ dूक